नमस्कार दोस्तों, jitesh ki baate channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Patanjali dashmularishta के बारे में। और देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये स्त्री और पुरुष दोनों के लिए ही उपयोगी है, दोनों ही इसका इस्तेमाल है वो कर सकते हैं। तो इसके क्या फायदे हैं, कैसे आपको लेना है, इसका प्राइस, इंग्रेडिएंट्स, साइड इफेक्ट, सारी जानकारी जो है आज की इस वीडियो में आपको दूंगा। तो इसीलिए इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। तो चलिए फिर ये Patanjali के dashmularishta के प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो देखिए, 450 एम एल की ये बोतल है और इसका प्राइस जो है एक सौ तेईस रुपए है और इसकी जो एक्सपायरी रहती है वो 10 साल की रहती है। दोस्तों, ये आपको कुछ इस तरह प्लास्टिक की बोतल में देखने को मिलती है, जैसा कि आप वीडियो के स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और ये जो dashmularishta है ये बहुत सारी जड़ी बूटियों द्वारा बनाई गई मेडिसिन है। करीब 50 से ज्यादा जड़ी बूटियां हैं वो इसमें शामिल हैं। अगर मैं कुछ जड़ी बूटियों के नाम बताऊं तो इसमें शामिल है सालपर्णी, छोटी कटेली, बड़ी कटेली, गोखरू, बेल, गिलोय, मंजिष्ठा, देवदारू, पुनर्नवा, चंदन, जायफल, नागकेसर, जावित्री, दालचीनी आदि। इस प्रकार से इसमें इंग्रेडिएंट्स है वो शामिल किए गए हैं, जो कि आपके हेल्थ के लिए काफी फायदेमंद रहते हैं। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले ये जो है, चाहे महिला हो या पुरुष, उनकी शारीरिक क्षमता और फिटनेस को बढ़ाने में मदद करता है और खास तौर से महिलाओं में कमजोरी और थकान को खत्म करने में भी मदद करता है। देखिए, अगर बात करें फीमेल लोगों की तो ये जो है पोस्ट डिलीवरी, मतलब कि जिन लेडीज लोगों की डिलीवरी वगैरह हो जाती है तो उसके बाद उनको काफी समस्याएं देखने को मिलती है, जैसे वीकनेस आ जाती है, उनको शारीरिक कमजोरी हो जाती है, तो यह उस कमजोरी को दूर करने का काम करता है। या फिर कई बार गर्भपात या मिसकैरेज होने पर भी महिलाओं को शारीरिक कमजोरी हो जाती है, तो इस तरह के शारीरिक कमजोरी को दूर करने के लिए dashmularishta काफी फायदेमंद होती है। ये शारीरिक कमजोरी को दूर कर शरीर को मजबूत और इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करती है। इसके अलावा ये हार्मोन्स को ठीक करता है, उसको मेंटेन करता है। देखिए, जिन लेडीज लोगों को पीरियड जो है कम ज्यादा होते हैं या फिर समय पे नहीं आते हैं, तो उन लोगों के लिए भी काफी अच्छा है dashmularishta. इसके अलावा जिन महिलाओं को मासिक धर्म के दौरान जरूरत से ज्यादा रक्त का स्राव होता है, ओवर ब्लीडिंग होती है, तो उस कंडीशन में भी dashmularishta काफी फायदेमंद रहता है। दोस्तों, इसके अलावा dashmularishta में ऐसे औषधीय गुण होते हैं, अगर आपको इंडाइजेशन यानी अपच की समस्या है तो ये अपच की समस्या को ठीक करता है और पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है।
पेट में गैस बनना, पेट में बहुत ज्यादा एसिडिटी होना, अजीर्ण की समस्या रहना आदि समस्याओं में फायदेमंद है। देखिए, इसके अलावा खाने में अरुचि, आपको भूख कम लगती है तो dashmularishta जो है भूख बढ़ाने का भी काम करता है। इसके अलावा थोड़ा सा काम करने पर जिनको सांस चढ़ने लगती है, थकान होने लगती है, ऐसे लोग भी dashmularishta का सेवन कर सकते हैं, उनको इसका काफी लाभ मिलता है। इसके अलावा अगर जोड़ों में दर्द होता है तो उसमें भी फायदा करता है। देखिए, क्योंकि ये एक पूरी बॉडी के लिए एक टॉनिक की तरह काम करता है तो महिलाओं के लिए फायदेमंद तो है ही, साथ ही पुरुष भी इसका इस्तेमाल है वो कर सकते हैं। बॉडी को ये ताकत देने का काम करता है, कमजोरी को दूर करता है, शरीर में नया खून इसके सेवन से बनता है। दोस्तों, यानी ओवरऑल बात करूं dashmularishta की तो ये जो है पूरी बॉडी की हेल्थ के लिए काफी अच्छा है। देखिए, अगर बात करें इसके डोज की, यानी आपको इसे कैसे लेना होता है, तो 15 से 30 एमएल आपको समान मात्रा में पानी मिलाकर इसे लेना होता है और आपको इसे जो है खाना खाने के बाद है वो लेना होता है, यानी खाना खाने के आधे घंटे बाद कुछ इस प्रकार आप इसे ले सकते हैं। देखिए, मान लीजिए आपने इसको 15 एमएल लिया तो आपको उसमें उतना ही पानी यानी 15 एमएल ही पानी मिलाकर लेना है, या फिर मान लीजिए 30 एमएल लिया तो उसमें आपको 30 एमएल ही पानी मिलाकर लेना है और आप इसे जो है एक दिन में दो बार तक है वो ले सकते हैं। देखिए, यहां मैं आपसे कहना चाहूंगा कि जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं और जो स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसका इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लेनी है। दोस्तों, अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो इसका कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह वो ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी Patanjali dashmularishta के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। देखिए, अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.